उत्तर प्रदेश की सियासत में इस वक्त Gyanvapi Masjid काशी विश्वनाथ विवाद छाया हुआ है, जिसे सुलझाने के लिए मस्जिद में सर्वे जारी है और आज इस सर्वे का दूसरा दिन था। तो क्या कुछ रहा सर्वे में आज, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में।
Gyanvapi Masjid विवाद सुर्खियों में बना हुआ है और इस विवाद के चलते हिंदू मुस्लिम समुदाय आमने सामने आ गए हैं। वहीं इस विवाद में किसी तह तक पहुंचने के लिए कोर्ट ने मस्जिद का सर्वे कराने का आदेश दिया था, जिसका आज दूसरा दिन था और दूसरे दिन का भी सर्वे पूरा हो चुका है। लेकिन दावा किया जा रहा है कि मस्जिद का सर्वे आज भी पूरा नहीं हो सका है और कल यानी सोमवार को दोबारा सर्वे किया जाएगा। बता दें कि वाराणसी के सिविल कोर्ट में कमिश्नर को सर्वे की रिपोर्ट 17 मई तक कोर्ट के सामने पेश करनी है और आज सर्वे के दौरान परिसर में मौजूद गुंबदों का सर्वे किया गया। आज सर्वे का काम डेढ़ घंटे से ज्यादा चला, जबकि सुबह 8 से 12 बजे तक का समय था। अब कल दोबारा सर्वे होना है। हालांकि सर्वे में क्या हुआ इसे जानने के लिए हर कोई बेताब है, लेकिन कोर्ट की ओर से गोपनीयता को लेकर सख्त हिदायत की वजह से कोई भी पक्ष इसे लेकर सीधे कुछ बताने से बचने की कोशिश कर रहा है। जो भी बताया जा रहा है वो संकेतों में कहा जा रहा है। हिंदू पक्ष के वकीलों का दावा है कि जो मिला वो कल्पना से अधिक था। दूसरी ओर मुस्लिम पक्ष के वकीलों का कहना है कि सर्वे में कुछ भी हासिल नहीं हुआ। सर्वे के दूसरे दिन तक करीब 80% सर्वे ही पूरा हुआ है। दावा किया जा रहा है कि करीब 20% सर्वे अभी बचा हुआ है, जिसे पूरा करने के लिए 16 मई के दिन भी कोर्ट की ओर से नियुक्त एडवोकेट कमिश्नर और उनके सहायकों के साथ वादी और प्रतिवादी पक्ष के लोग मस्जिद पहुंचेंगे। अभी वकीलों से मिली जानकारी के मुताबिक सर्वे के लिए वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी के बाद मेमोरी कार्ड वहीं जमा करा दिया जाता है। हर रोज नया मेमोरी कार्ड लिया जाता है। दूसरे दिन का सर्वे भी शांतिपूर्ण ढंग से पूरा हो गया। आपको बता दें कि 18 अगस्त 2021 को पांच महिलाओं की तरफ से वाराणसी के सिविल जज सीनियर डिवीजन की कोर्ट में एक याचिका दाखिल की गई थी, जिसमें कहा गया कि Gyanvapi परिसर में हिंदू देवी देवताओं का स्थान है। इस मामले पर करीब आठ महीने तक सुनवाई और दलीलें चलती रहीं, जिसके बाद 26 अप्रैल को कोर्ट ने Gyanvapi परिसर का सर्वे कराने का आदेश दिया था। लेकिन सर्वे के दौरान माहौल बिगड़ा और कोर्ट कमिश्नर पर पक्षपात का आरोप लगाया गया, साथ ही उन्हें हटाने की मांग की गई, जिसको लेकर सुनवाई हुई, लेकिन कोर्ट ने कमिश्नर को हटाने से इनकार कर दिया और दोबारा सर्वे के आदेश दे दिए थे। db live ki report.